Hello everyone, welcome back to our YouTube channel agriculture and GK. मेरा नाम नेहा है और आज के इस वीडियो में हम आपके साथ बात करने वाले हैं कटहल की खेती के बारे में। Okay, cultivation of jackfruit. तो सबसे पहले अगर चैनल पर नए विजिट करें तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर ऑन रखिए। और वीडियोज़ अच्छी लग रही हों और चैनल आपका जो चैनल का काम है वो आपको अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। और अगर आप हमारे साथ अपने प्रिपरेशन करना चाहते हैं, या तो आप किसी भी एग्रीकल्चर अलाइड सेक्टर के एग्जाम्स की प्रिपरेशन करना चाहते हैं, या फिर आप जो है कि ICAR JRF, ASRB, NET, SRF, ars किसी की भी प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो आप हमारे साथ हमारे कोर्स प्राइस एक था एक हज़ार के साथ आप जो है हमें जुड़ सकते हैं। और जिसमें कि आपको हम कंप्लीट जो है कवरेज करेंगे सिलेबस का, प्लस आपको जो है कि हम प्रोवाइड कराएंगे notes plus PDF, video, video lectures plus question papers और वन रिवीजन ई बुक रहेगी। तो जुड़िए हमारे साथ अपने अच्छी प्रिपरेशन के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। पहला है हमारा जो कटहल है, तो कटहल की खेती के बारे में हमने बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले तो कटहल हमारा एक ऐसा फ्रूट है जो कि दुनिया का सबसे बड़ा फल है, ठीक है। दुनिया का सबसे बड़ा फल हमारा कटहल है। तो इस तरीके से इसकी शुरुआत करते हैं। botanical name हमारा जो है इसका होता है Artocarpus, Artocarpus heterophyllus. Okay, Artocarpus heterophyllus जो है इसका botanical name होता है। मोरिएसी फैमिली होती है इसकी, ठीक है, मोरिएसी फैमिली। और इसकी ओरिजिन है जो है, ओरिजिन जो नेटिव प्लेस है ये इसका कटहल का, वो हमारा इंडिया है, ठीक है। भारत हमारा इसका नेटिव प्लेस है, उत्पत्ति का स्थान हमारा भारत है। क्या है अगला, इसमें क्या अगला पॉइंट है, it contains twenty percent carbohydrate. इसमें जो है बीस परसेंट कार्बोहाइड्रेट होता है। ओके, बीस परसेंट कार्बोहाइड्रेट मिलता है। Jack is a good source of pectin. Pectins हमारा जो है कि एक अच्छा सोर्स है हमारे कार्बोहाइड्रेट के। ओके, और cauliflorous bearing habit, cauliflorous bearing habit क्या होता है ये मैं आपको आगे जो है इमेजेस में अच्छे से इसके बारे में और डिस्कस करूंगी, ठीक है। अभी के लिए कलीफ्लोरस हैबिट वो होती है जो प्लांट या फिर स्टेम, जो मेन स्टेम होती है उससे डायरेक्टली अटैच जो फल होते हैं वो होते हैं हमारे कलीफ्लोरस। ओके, आ, ये भी एक इन्फ्लोरेसेंस का टाइप है जो कि फीमेल फ्लावर्स, जो फीमेल पार्ट होते हैं उनके लिए ये टर्म कलीफ्लोरस यूज़ किया जाता है, ठीक है। सीड जर्मिनेशन को और सीडलिंग को हम अच्छे से अच्छे ग्रोथ के लिए हम जो है कि उसको twenty five P P M N double A के साथ हम जो है इसको ट्वेंटी फोर आवर्स के लिए सोक करेंगे तो उसमें क्या हमारी जर्मिनेशन और सीडलिंग ग्रोथ अच्छी होती है, ठीक है। जैक है जिसको आर्टोकार्पस, हाँ, Artocarpus heterophyllus, Moraceae family. Okay, variety क्या है, वैरायटी हमारी है आ, सबसे पहली वैरायटी हमारी वेरीपेला, then Singapore, hybrid jack, Panruti selection, Tanjore jack और जो है गुलाबी और हजारी। कुछ ये जो है हमारी वैरायटी है जो कि इम्पॉर्टेंट है, जिसमें कि हमारी गुलाबी, हजारी और हमारी हो गई एक सिंगापुरी, और हमारी जो है कि रुद्राक्षी और जैक, मंकी जैक, ये हमारी जो है कि इंपॉर्टेंट वैरायटी है। तो वैरायटी के बारे में भी ध्यान रखेंगे और आगे चलते हैं, ठीक है। चलिए बात करेंगे सॉइल की, और सॉइल और क्लाइमेट कैसे चाहिए होते हैं। तो सॉइल और क्लाइमेट हमारे लिए डीप वेल ड्रेन सॉइल चाहिए होता है, ठीक है। अच्छी, आ, अच्छा उसमें मॉइस्चर होना चाहिए, वैसी हमारी सॉइल होनी चाहिए। आपका सॉइल का जो पीएच होता है वो लगभग पाँच दशमलव पाँच जो है आपके प्लांटिंग के टाइम जो है आपके सॉइल का पीएच हमारे प्रॉपर प्लांटेन, प्लांटेशन के लिए चाहिए होता है, ठीक है। Otherwise treat the soil with one percent aluminium sulphate in pit to reduce the pH. अगर आपका पीएच हाई है, ठीक है, आपका पीएच थोड़ा अल्कलाइन है, ठीक है, तो आपको जो है कि वन परसेंट एल्युमिनियम सल्फेट से आप अपनी सॉइल को ट्रीट कर देंगे ताकि आपका जो है कि हमारा पीएच जो है वो आ जाए अपने जितना हमें रिक्वायर्ड पीएच है, ओके। देन उसके बाद क्या है, ये हमारे प्लेन से लेके, जो है वो हिल तक, हिल जो भी हिली एरिया होता है वहाँ पर इनकी ग्रो या कल्टिवेशन की जा सकती है। तो ये होंगे सॉइल और क्लाइमेट के बारे में। बात करेंगे अगला पॉइंट है हमारा प्रोपोगेशन के बारे में। Soft wood cutting. Soft wood cutting मतलब आपका जो है कि ये हमारा मेन जो कटिंग प्रोसेस या ग्राफ्टिंग या प्रोपोगेशन का मेथड है, ये यहाँ पे जो है मेनली अपनाया जाता है। तो क्या लिखा है, large scale propagation of jack can be done by cleft graft during July August और four month old seedling root stock. बोल रहा है कि क्लेफ्ट ग्राफ्टिंग करते हैं हम लोग इसमें, और कब करते हैं, जुलाई से अगस्त में करते हैं, और चार मंथ या फिर फोर मंथ्स की जो है ओल्ड सीडलिंग होती है उसको भी हम जो है कि प्रोपोगेशन के लिए यूज़ करते हैं। प्रोपोगेशन और प्लांटिंग का मेथड क्या होता है, उसकी प्रिपरेशन कैसी होनी चाहिए, वो चीज़ देख लेते हैं। Dig pit one one metre one metre one metre in size, ठीक है, वन मीटर लंबा, वन मीटर चौड़ा, वन मीटर गहरा, ये हमारी इसकी डिग जो गड्ढे है उसकी खुदाई की हाइट होनी चाहिए और उसकी चौड़ाई, उसकी लंबाई इतनी हमारे जो प्लांटिंग के लिए रहनी चाहिए। Fill up the pit with top soil mix with one K G of ten K G of farmyard manure, one K G of neem cake oil in pit. अब क्या है, जितने भी आ, हमारे जो गड्ढे हमने खोद रखे हैं उसमें दस किलो फर्मयार्ड मैन्योर मिलाएंगे और एक किलो एक किलो जो है नीम केक ऑयल, नीम केक केक पर पिट मिलाएंगे। ये होगा वन के जी पर नीम केक जो है पर पिट होगा। Apply lindanes one point three percent at the rate hundred grams per pit and mix it thoroughly. या फिर हम और हम क्या कर सकते हैं, लिंडेन अप्लाई कर सकते हैं सारे के सारे पिट में। और plant prefer preferably graft during June से दिसंबर। और हम प्लांटिंग की ग्राफ्टिंग कब और कब कब कर सकते हैं, तो हम ग्राफ्ट प्लांट जो है हम उगा सकते हैं जून से दिसंबर के किसी भी टाइम में, ठीक है। आपका जो है कि टेम्परेचर बहुत हाई नहीं होना चाहिए और हमारी जो स्पेसिंग होती है, नॉर्मल स्पेसिंग की बात करेंगे तो eight is to एट जो है मीटर इसकी स्पेसिंग हम रख सकते हैं अपने कटहल के लिए। ओके, बात करेंगे इरिगेशन के लिए। Once in a week till play plant is establish, हफ्ते में जब हफ्ते में आपका प्लांट जब तक अच्छे से ग्रो ग्रो नहीं हो जाता, जब अच्छे अच्छे से वो इस्टेब्लिश नहीं हो जाता, तब तक आप एक हफ्ते तक उसकी जो है इरिगेशन दे सकते हैं। उसके बाद और क्या कर सकते हैं, फिर उसके बाद आपका जैसा आपका जैसा क्लाइमेट है, आपका जैसा वेदर है, उसके हिसाब से आप वहाँ पे अपनी इरिगेशन कर सकते हैं। ओके, मैन्योर एंड फर्टिलाइज़र की बात करेंगे तो मैन्योर को हम जो है कि दो स्प्लिट में देते हैं, मई से जून और सितंबर से अक्टूबर में देंगे। ओके, आगे हम लोग इसके बारे में डिटेल डिस्कस करने वाले हैं। और ये है आपके इन्फ्लोरेसेंस पोजीशन, ठीक है, जैसे कि आपका जो है कि टर्मिनल पोजीशन में होगा तो सबसे प्लांट के सबसे ऊपरी भाग में जो है आपके जो फल होंगे वो लगेंगे, ठीक है। तो इस तरीके से आप जो ये येलो कलर का और राउंड शेप है, ये है आपका फल, फल यहाँ पे लगा हुआ है, ठीक है। फ्रूट्स जो बियरिंग है वो यहाँ पे हुई है, तो टर्मिनल सबसे ऊपर वाले पार्ट में होते हैं। ओके, और जो आपके एक्सिलरी हैं, एक्सिलरी हैं वो क्या होते हैं कि आपके मेन स्टेम में ना आके, या आपके मेन स्टेम में ना आके ये जो है कि आपके एक्सिलरी पार्ट्स जो होते हैं, ठीक है, वहाँ पे होते हैं, मेन एक्सिस पे नहीं होते हैं। अब हम बात करेंगे कि अपोजिट, अपोजिट में क्या होते हैं, तो अपोजिट वाले में हमारे क्या होते हैं ना कि लीफ अपोजिट, अब एक लीफ होगी उसके अपोजिट आपका जो है फल लगेगा, तो ये होता है लीफ अपोजिट, ये वाला ये हो जाएगा लीफ अपोजिट। अगला क्या होता है कि अल्टरनेट और इंटरकैलरी, ठीक है, यहाँ पे इस तरीके की जो है बेरिंग हैबिट आपको देखने को मिलेगी। और कैलीफ्लोरस में क्या होता है कि आपकी मेन स्टेम के साथ सारे के सारे जो पत्तियां हैं, जो स्टेम है वो ऊपर होंगे, डायरेक्टली स्टेम से अटैच्ड होंगे ये प्लांट और गुच्छे में होंगे। तो इस तरीके के जो देखने को आपको मिलते हैं वो होते हैं कैलीफ्लोरस, जो कि हमारे इसमें फिग में देखने को मिलेगा आपको, और आपको कटहल में मिलेगा, और आंवले में भी लगता है, बट आंवले में गुच्छे नहीं होते हैं, ठीक है। तो कैलीफ्लोरस हैबिट जो है एक स्पेशल हैबिट है हमारे फ्रूट लगने की, वो हमारी कटहल में पाई जाती है। तो बेस्ट एग्जांपल है हमारा कटहल जो है कैलीफ्लोरस हैबिट के लिए। और ये है आपके फ्रूट, ठीक है, फल ये आपके अभी प्लांट में है और धीरे धीरे इनकी जो है कि स्टेज जो है हार्वेस्टिंग की शुरू हो जाती है। और अगर आपका फ्रूट लेना है, यहाँ से अगर आपको फल लेना है तो इसको पेड़ पे छोड़ना है और जो है इनको पकने तक इंतज़ार करना है, ठीक है। और कार्बोहाइड्रेट बीस परसेंट होता है, इसकी सीड जो है बहुत अच्छे टेस्टी होते हैं, सीड की सब्जी भी बनती है और आपको वेजिटेबल ये फसल, वेजिटेबल क्या कहते हैं उसको, सब्जी भी हम इसका यूज़ कर सकते हैं। और इसका जो कहते हैं ना कि पेरियंथ होता है वो हम जो यूज़ करते हैं एज अ फ्रूट, ठीक है। एक सीड जो होता है उसके साथ अराउंड में उसके फ्लैशी जो होते हैं, फ्लैश होते हैं, वो बहुत ही टेस्टी होते हैं। तो ये है हमारे कटहल के खाने वाले, ये है हमारे फ्लैश जो कि बहुत ही टेस्टी होते हैं और ये खाने के लिए यूज़ किए जाते हैं। ओके, चलिए चलते हैं नेक्स्ट नेक्स्ट स्लाइड पे। तो नेक्स्ट स्लाइड पे हम लोग मैन्योर्स और फर्टिलाइज़र की बात करेंगे। तो अगर ये है हमारे मैन्योर्स ऑफ फर्टिलाइज़र, ठीक है। तो इस जो है हमारे ये क्या करना है, पर ग्राम जो है पर प्लांट को देना होता है, ठीक है। तो दस पहले ईयर में दस किलो हम लोग सबसे पहले बात कर लिए थे, फिर एक सौ पचास ग्राम नाइट्रोजन देंगे, ठीक है। फिर उसके बाद जो है अस्सी ग्राम जो है हम फास्फोरस और सौ ग्राम जो है पोटेशियम देंगे। देन उसके बाद एनुअल हर एक साल बाद हम कितना देंगे, हर एक साल बाद उतना ही देंगे। फिर उसके बाद छः साल और उससे अबव जो प्लांट हो जाएंगे, जब उनकी बियरिंग हैबिट स्टार्ट हो जाएगी, जब उसमें फल लगना स्टार्ट हो जाएंगे, तब वहाँ पे हम जो है कि अपने जो मैन्योर्स एंड फर्टिलाइज़र है उनकी जो है कि क्वांटिटी बढ़ा देंगे। ओके, तो उस तरीके से जो है कि हम यहाँ पे मैन्योर एंड फर्टिलाइज़र का मैनेजमेंट करते हैं, ठीक है, ध्यान से। ओके, बात करेंगे पेस्ट और जो है फ्रूट बेयरर्स, जो फ्रूट बोरर होते हैं उनके बारे में हम यहाँ पे बात करेंगे। तो सबसे पहले तो सबसे पहले जो हमारे फ्रूट बोरर होते हैं उनको कंट्रोल करने के लिए, फ्रू-, फ्रूट बोरर जो होते हैं ना, ये आ, क्या कहते हैं, आपके जो फ्रूट हैं उनमें डायरेक्टली क्या करते हैं, छेद करते हैं और उनमें जो है कि प्लांट की पूरी की पूरी जो हमारे फल है उसकी वो कहते हैं ना कि पूरा स्ट्रक्चर ख़राब कर देते हैं, ठीक है, वो खाने लायक नहीं रहता है। तो फ्रूट बोरर को कंट्रोल करने के लिए हमें क्या करना होता है, कार्बाइल जो है, कार्बाइल जो है कि वेटेबल पाउडर के फॉर्म में हम जो है यहाँ पे इसका जो है स्प्रे करेंगे, ठीक है। जो हमें कार्बाइल को कंट्रोल, फ्रूट बोरर को कंट्रोल करने के लिए कार्बाइल का जो है हम छिड़काव करेंगे। स्पिटल बग जो है, स्पिटल बग को कंट्रोल करने के लिए हमें क्या करना होता है, स्पिटल बग को कंट्रोल करने के लिए मिथाइल पैराथियन जो है हम यहाँ पे इसका छिड़काव करेंगे या फिर मिथाइल डेमेटॉन का छिड़काव करेंगे ताकि हमारा जो है स्पिटल बग जो है ये हमारे अच्छे से कंट्रोल हो सके। ओके, तो ये है दो हमारे मेजर पेस्ट जो हमारे कटहल में लगते हैं, ठीक है। देख सकते हैं आप किस तरीके से इन्होंने आ, फसल को यहाँ पे नुकसान पहुँचाया, ठीक है। ये है आपके जो है कि मेन फ्रूट बोरर के मेन फ्रूट बोरर की ये जो है कि सिम्टम आपको देखने को यहाँ पे मिलेंगे, ठीक है। इस तरीके से यहाँ पे ये, यहाँ पे ये फ्रूट बोरर है जो कि स्पिटल बग हैं, ठीक है। ये आपके सीधे सीधे फल में जाके आपको यहाँ पे अटैक करते हैं। और ये है आपकी, इन्होंने क्या कहते हैं, ये रहे आपकी रेड में, सेड रेड सर्कल में है। इन्होंने क्या किया है कि ये पूरे के पूरे छेद करके उनसे जो है कि फल को पूरे के पूरे एक साइड से पूरा नुकसान कर दिया, इसकी इकोनॉमिक वैल्यू को ख़त्म कर दिया है। तो इकोनॉमिक वैल्यू ख़त्म हुई तो आपकी मार्केट में इसको लेना कोई पसंद नहीं करेगा, ठीक है। तो इस तरीके से ये फल को बहुत ही गंदे तरीके से नुकसान पहुँचाते हैं। तो पेस्ट जो कि फ्रूट बोरर हो गए और स्पिटल बग हो गए। नेक्स्ट है डिजीज़ हमारी राइजोपस रॉट। राइजोपस रॉट एक मेजर डिजीज़ है हमारी Jackfruit की। ओके, ये क्या होता है कि ये आपके पूरे जो मेन स्टॉक जहाँ से फ्रूट अटैच है वहीं से ये जो है कि अटैक करना शुरू करते हैं और पूरे के पूरे एक ब्लैकिश जो हमारा ग्रीन कलर का हमारा पूरा फल होता है, जो बेबी जैक होते हैं, उनमें क्या है पूरा का पूरा ये ब्लैक कलर का ये पूरे के पूरे उसको कवर कर लेंगे और फिर ये जो है कि पूरे के पूरे उसमें पेड़ से गिर जाते हैं और ये पूरे के पूरे ख़राब हो जाते हैं हमारे पूरे एक फल को, ठीक है। तो ये होते हैं राइजोपस रॉट। अब इनको कंट्रोल करने के लिए हमें क्या करना होता है, राइजोपस रॉट को कंट्रोल करने के लिए हमें क्या करना होता है, वन परसेंट बॉर्डेक्स मिक्सचर और कॉपर ऑक्सीक्लोराइड का हम यहाँ पे तीन बार छिड़काव कर सकते हैं पंद्रह पंद्रह दिन के अंतराल पे, ठीक है। तो बोर्डेक्स मिक्सचर को हम छिड़काव करेंगे या फिर कॉपर ऑक्सीक्लोराइड का छिड़काव करेंगे तीन बार पंद्रह पंद्रह दिन के इंटरवल पे, मतलब पैंतालीस दिन में तीन बार इसका छिड़काव करना है। अब आती है हमारी हार्वेस्ट और यील्ड के बारे में, ठीक है। हार्वेस्ट और यील्ड के बारे में हमें यहाँ पे छिड़काव करना होता है। Yield commence from fifth year in graft and eighth year in seedling. जो हम सीड से उगाए हैं, जो पौधा, जो सीड से पौधा उगाए हैं, उसमें हमें आठ साल के बाद हमें वहाँ पे फल लगना शुरू हो जाता है। और हमारा जो है अगर ग्राफ्ट के द्वारा हमने प्लांट को लगाया है तो वो हमारा ग्राफ्टिंग के द्वारा, तो वो हमारा पाँच साल बाद हमारी बेयरिंग वहाँ पे स्टार्ट हो जाती है। तो ये हो गई हमारी हार्वेस्टिंग के बारे में। तो अगर हम बात करेंगे कि कब इसको हार्वेस्ट करते हैं, हार्वेस्टिंग टाइम क्या होता है, तो मार्च से जुलाई इनका जो है harvesting, main harvesting time March से जुलाई होता है। अगर यील्ड की बात करते हैं तो पर ट्री हमें, पर ट्री हमारा वेरी करता है, हमारा फ्रूट वो बीस से सौ, हमारा एक ट्री बीस से सौ तक हमें फल दे सकता है। वो डिपेंड करता है हमारी कौन सी कल्टीवार है और हमारा किस क्लाइमेट में या किस वेदर, किस कंडीशन में वो उगाया गया है। तो बियरिंग हैबिट हमारी उसके मैनेजमेंट के हिसाब से डिपेंड करेगी। अगला है हमारा यील्ड, जो हमारा एक ये भी है क्राइटेरिया जो है तीस से चालीस टन पर हेक्टेयर हमारा यील्ड यहाँ पे आ, जो Jackfruit का है, जो कटहल का है, वो हमें मिलता है। यील्ड हमारी thirty to forty ton per hectare मिलती है। बात करेंगे फ्रूट वेट की, तो फ्रूट वेट कौन कौन सा होगा, फ्रूट वेट कितना होगा, तो एक फ्रूट का जो हमारा वेट होता है वो हमारा दस से तीस के जी तक आपका वेरी करता है, ठीक है। दस से तीस किलो तक हमारा एक फ्रूट जो है वेरी करेगा। पर ट्री हमारा जो है कि ट्वेंटी से लेके हंड्रेड ट्री तक मिलेगा और पर हेक्टेयर जो है हमारा पर हेक्टेयर तीस से चालीस टन हमें हमारी फसल जो है देती है, कटहल की खेती हमारे दे के जाती है। तो इस तरीके से कटहल हमारे एक इंपॉर्टेंट वेजिटेबल हो जाते हैं। तो ये ध्यान रखेंगे यील्ड के बारे में। यील्ड की आपके तीन, तीन क्राइटेरिया हो जाएंगे, ठीक है, जो कि अभी मैंने डिस्कस की। और हार्वेस्टिंग टाइम हमारी जो है कि जुलाई हो जाती है। और नेक्स्ट बात करते हैं, तो ये है आपका रेजोपस रॉट, ओके, ये है आपका रेजोपस रॉट जो कि आप ये देख सकते हैं, जिसको मैंने आपको डिस्क्राइब किया था कि ये पूरी पूरा एक ब्लैक कलर का पूरा ये जो हमारा बेबी जैक होते हैं वो ख़त्म हो जाते हैं। उस पर क्या होता है कि ये धीरे धीरे ख़त्म हो जाते हैं और फल आपका जो है कि गिर जाता है सड़ के। नेक्स्ट पॉइंट है, कुछ फैक्ट्स हैं रिलेटेड हमारे Jackfruit से, इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं, ध्यान रखेंगे, ठीक है, इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं ये। क्या है, recently declare as a state fruit of Kerala. Jackfruit को जो है राज्य का फल घोषित किया गया है केरला के लिए। एडिबल पोर्शन, एडिबल पोर्शन हमारा क्या होता है, फेस, फ्लैशी कार्पेल और पेरियंथ, ये हम देखेंगे आगे इमेजेस में, फ्लैशी पेरियंथ और कार्पेल क्या होते हैं। Timber is valuable in construction and furnishing.
जो हमारे इसके लकड़ी होते हैं वो जो है कि कंस्ट्रक्शन में और जो है कि फर्निशिंग में हेल्प करते हैं, ठीक है। हमारे जो इंडस्ट्री है, जो फर्नीचर इंडस्ट्री है, वहाँ के लिए इंपॉर्टेंट टिम्बर हैं ये। पीएच इनकी कल्टीवेशन के लिए हमारा वेरी करेगा सिक्स पॉइंट ज़ीरो से सिक्स पॉइंट फाइव तक। ओके, सिक्स पॉइंट ज़ीरो से सिक्स पॉइंट फाइव तक ये जो है कि <clears throat> पीएच इसका वैल्यू करेगा, वेरी करेगा। ये फ्रॉस्ट और ड्राफ्ट, ठीक है, आ, क्या कहते हैं, कुहारा, कुहासा और जो है कि सूखे को ये झेल नहीं सकते हैं। हमारे ये हार्डी नेचर के नहीं होते हैं हमारे जो कटहल होते हैं, ठीक है। आइडियल टेम्परेचर कितना चाहिए होता है इनके लिए, तो आइडियल टेम्परेचर की जब बात करेंगे तो वो हमारा 22 से लेके 23 डिग्री सेल्सियस तक ये जो है इनके कल्टीवेशन के लिए प्रॉपर आइडियल टेम्परेचर होता है। Okay, Rudrakshi and Artocarpus hirsute hirsute are also use as root stock. ये जो है हमारे रुद्राक्षी और जो है कि ए हिरसुट जो है ये हमारे रूट स्टॉक के लिए यूज़ किए जाते हैं। ट्रेनिंग की बात करेंगे तो ट्रेनिंग हमारा a single stem for height 1.5 to 2 metre and then scaffold branch should be permitted. Training की बात करेंगे, ठीक है, ट्रेनिंग हमारी यहाँ पे इंपॉर्टेंट इसलिए होती है कि एज वी नो कैलीफ्लोरस हैबिट होती है इनमें, ठीक है, कैलीफ्लोरस हैबिट होती है, तो उसको प्रमोट करने के लिए हमें क्या करना होता है कि सबसे पहले हमें अपने जो प्लांट है उसको ट्रेन करना होता है एक मीटर तक, ताकि उसमें कोई भी ब्रांचिंग और ये सब सारी चीज़ें ना आए, ठीक है। फिर एक डेढ़ से दो मीटर के बाद हम जो है कि स्कैफोल्डिंग या फिर वहाँ पर दूसरी ब्रांचेस को हम अलाउ करेंगे वहाँ पर उगने के लिए, ताकि हमारी जो है कि जो आपकी बेरिंग हैबिट हो वो अफेक्ट ना हो बहुत सारी ब्रांचेस आने की वजह से, ठीक है। तो ट्रेनिंग यहाँ पे इंपॉर्टेंट होता है। चलिए, तो ये ये आपके जो सीड के साथ दिख रहे हैं ये आपके पेरियंथ होते हैं, ठीक है। ये पका हुआ है कटहल, पका हुआ कटहल आपका जो है कि फ्रूट की तरह यूज़ होता है, ठीक है। फट पका हुआ कटहल फ्रूट की तरह यूज़ होता है और हरा सब्जी की तरह, तो ध्यान रखेंगे इसके बारे में। तो ये है आपका पेरियंथ जो कि एडिबल पोर्शन होता है हमारे कटहल के लिए, ठीक है। बात करेंगे कटहल का जो <clears throat> टाइप होता है, किस तरीके का ये फ्रूट है, तो ये हमारा जो है कि सोरोसिस होता है, ठीक है, सोरोसिस, ठीक है। सोरोसिस और कौन कौन से होते हैं, तो सोरोसिस के प्लीज़ एग्जांपल हमें कमेंट करके बताइए कि और सोरोसिस के और कौन कौन से एग्जांपल्स होते हैं। चलिए, इन्फ्लोरेसेंस जो है कैटकिंग्स, हमारे जो इन्फ्लोरेसेंस यहाँ पे पाए जाते हैं, ठीक है, इन्फ्लोरेसेंस कैटकिंग होते हैं। It is also known as poor man's food, poor man's food भी इसे बोला जाता है कटहल को, ओके। और कभी कभी इसको जो है कि पुअर मैन्स मीट भी बोला जाता है। क्यों? क्योंकि इसका जो स्ट्रक्चर होता है, इसकी जो सब्जी बनती है, इसका जो वेजिटेबल प्रिपरेशन किया जाता है वो आपके एक मीट के समान होता है, इसलिए कभी कभी इसको पुअर मैन मीट भी बोला जाता है। The basic chromosome number is two, basic chromosome number जो है वो एन इज इक्वल्स टू फोर्टीन है, एन इज इक्वल्स टू फोर्टीन, ध्यान रखेंगे। मोनोसियस एवरग्रीन ट्री, मोनोसियस है और एवरग्रीन ट्री है। World largest tree borne fruit, ठीक है, पेड़ पे बनने वाला ये फ्रूट सबसे लार्जेस्ट है ट्री, जो फ्रूट है ये फ्रूट की साइज़ सबसे बड़ी होती है, ठीक है, इससे बड़ा कोई फ्रूट नहीं होता है। Fruit flesh is rich source of vitamin A.
Beta carotene, okay, beta carotene और आपके जो है एंटीऑक्सीडेंट, ये सब सारी प्रॉपर्टी आपको जो है कि आ, हमारे कटहल में आपको देखने को मिलती है, ठीक है। रेड फ्लैश फ्रूट के जो फ्लैश होते हैं उसमें जो विटामिन ए काफ़ी मात्रा में पाई जाती है। अगला है हमारा एक कंपाउंड है जो कि इंपॉर्टेंट कंपाउंड है। कभी कभी आपसे पूछ लेता है एग्जांपल में कि लेक्टिन्स जो है हमारे कहाँ मिलते हैं, हमें लेक्टिन्स हमें कहाँ मिलते हैं या किस फ्रूट में मिलते हैं या फिर किस फ्रूट का ये केमिकल कंपाउंड है, ठीक है। तो सबसे पहले तो ये हमारा जो है कि हमारा ये एक नेचुरल प्रोटीन है जो कि हमारे कटहल में मिलता है। लेक्टिस लेक्टिन्स जो है हमारे नेचुरल प्रोटीन है जो कि हमारे Jackfruit में मिलता है और हमारा जो है कि इसको ये जो है हमारे ट्रीटमेंट कैंसर के ट्रीटमेंट के लिए यूज़ किया जाता है ये, ठीक है। Use for the treatment of cancer, use for the treatment of cancer के लिए ये लेक्टिन्स जो होते हैं ये हमारे यूज़ किए जाते हैं। ये क्या है, ये पॉलिनेशन हैबिट की बात करेंगे तो पॉलिनेशन हमारा जो है क्रॉस पॉलिनेटेड होता है और हमारा विंड के द्वारा इनका पॉलिनेशन होता है जो कि एनिमोफिलस होता है। ये है हमारी जो हमने अभी बात करी थी कैलीफ्लोरस, कैलीफ्लोरस जो बात कर रहे थे वो है हमारे यहाँ पे ये जो कटहल है उसमें जो बेयरिंग हैबिट है ये इसी को बोलते हैं हम लोग कैलीफ्लोरस। ओके, चलिए बात करेंगे मोड ऑफ पॉलिनेशन। तो मोड ऑफ पॉलिनेशन हमारे यहाँ पे क्या होता है, तो मोड ऑफ पॉलिनेशन हमारा एनिमोफिलस होता है जो कि हमारे विंड के द्वारा यहाँ पे होता है, ठीक है। जो पॉलिनेशन हमारा विंड के द्वारा होता है उसे हम लोग एनिमोफिलस बोलते हैं, एनिमोफिलस बोलते हैं। बात करेंगे seed is required recalcitrant seed. अब क्या होता है कि ये हमारे सीड जो है इनको तुरंत अगर आपको उगाना है तो इनको तुरंत आप लगा दीजिए, ठीक है, या नहीं तो ये जो है कि वाइबिलिटी इनकी जो है कि लूज़ हो जाती है। अगर आप इनको स्टोर करके रखोगे तो इनकी वाइबिलिटी ख़त्म हो जाती है, ठीक है, ये दोबारा उगाने के लायक नहीं होते हैं। प्लांटिंग टाइम कब है, तो वो प्लांटिंग टाइम हमारा जून से सितंबर, जून से दिसंबर भी आप कर सकते हो, आपके लिए सुटेबल जो लगे। तो प्लांटिंग टाइम जो हमारा यहाँ पे जून से सितंबर हो जाता है, ठीक है। मैच्योरिटी जो है हमारा, मैच्योरिटी हम 120 से 140 दिन बाद इनकी फ्लावरिंग के बाद हम 120 से 140 दिन बाद इनकी मैच्योरिटी आ जाती है। और ये भी डिपेंड करता है इनकी मैच्योरिटी का कि आप किस पर्पज़ से यूज़ कर रहे हो, आप सब्जी के पर्पज़ से यूज़ कर रहे हो या फिर आप जो इनके फल के पर्पज़ से यूज़ कर रहे हो या फिर फ्रूट के पर्पज़ से यूज़ कर रहे हो। यह एक क्लाइमेट्रिक फ्रूट भी है, यह एक क्लाइमेट्रिक फ्रूट है, ताकि मतलब कि पकता है, रखने के बाद आपके ये पक जाएगा, रिस्पिरेशन रेट इसकी हाई हो जाती है और ये पक जाता है। Okay, erratic behaviour observe in jackfruit. Erratic behaviour यहाँ पे आपके Jackfruit में होता है और आपके जो है कि फ्लावरिंग टाइम जो होती है इसकी दिसंबर से मार्च में इसकी फ्लावरिंग टाइम होती है, ठीक है। फ्लावरिंग टाइम इसमें जो है दिसंबर से मार्च में होती है। चलिए, तो ये रही आज की वीडियो जो कि हमने आपको डिटेल डिस्कशन किया हमारे कल्टीवेशन ऑफ Jackfruit के बारे में। तो वीडियो कैसी लगी हो कटहल की खेती के बारे में प्लीज़ कमेंट करके बताइए। और जो है कि आपको और किस फ्रूट के वेजिटेबल के किस किस फ्रूट के कल्टीवेशन के बारे में आपको जानना है प्लीज़ हमें कमेंट करके बताइए। और आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं हमारे गूगल प्ले स्टोर से, हमारे ऐप पे एग्रीकल्चर एंड GK में। प्लीज़ गूगल प्ले स्टोर पे जाइए और वहाँ पे सर्च करिए एग्रीकल्चर एंड GK, वहाँ से आप इसको जो है कि डाउनलोड करिए और हमारे जो है कि जो आपको प्रोवाइड करना है, हमें कोई भी फ्री पीडीएफ है, जो भी आपको टेस्ट सीरीज़ प्रोवाइड करनी है, आपको कोर्स लेना है, वो सारी की सारी जो है कि आपको वहाँ पे एप्लीकेशन पे आपको वहाँ पे अवेलेबल होगी। तो प्लीज़ ज्वाइन करिए हमारे ऐप को एग्रीकल्चर एंड GK के लिए, वहाँ से सर्च करिए और आप वहाँ से मिल जाएगा आपको। चलिए, अगर अगर हमारे साथ और जुड़ना चाहते हैं तो आप हमें फॉलो कर सकते हैं अदर सोशल मीडिया पे, जैसे कि एग्रीकल्चर एंड GK, जिस पे इंस्टाग्राम पे आप फॉलो कर सकते हैं, टेलीग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, प्लस आप जो है हमें यूट्यूब पे भी फॉलो कर सकते हैं। तो जुड़िए हमारे साथ अपनी बेस्ट प्रिपरेशन के लिए। Thank you so much.